तो यहां जैसे पिछली बार बीजेपी और कॉंग्रेस में लड़ाई थी इस बार जैसे आम आद्मी पार्टी एक नई पार्टी आई है और निर्दली प्रत्याशी भी लड़ाई मुझे बताना है आमाद्मी पार्टी का मैं बता दूँ मुझे यहां का उम्मेद्वार बारे में नहीं बता हो न्हीं को अपनी मा भेत की वो गुजरात की क्या रक्सा करेगा नहीं कर सकता है वो आज भी नहीं और कल भी नहीं वो कुछ नहीं कर सकेगा आप आदमी पार्टी का जो हाथी के दान तो दे रहा है चबाने के और खाने के ऐसी बाद है आंगे आप इजधा Elly बात कहा से आई और घोपा लीटयी तो बता है जो मंदीर की बात नहीं कर रहा है मंदीर में जाना नहीं है सामय कर नहीं करनाा मांकी कि द्शक कि कोई रख्शा नहीं कर रहा है तो वो कल परसों समढ़ लो कर कि सरकार बना दी तो क्या हमारी माःन की प पाटीदार है तो क्या हुआ सर हमारी मा बहन है सर पाटीदार है मैं समत्ता हूँ उनको सब मुद्दे गिनके तोलके मापके बोलना चाहिए सर यह राद नितिये सर ऐसे बोल तब कहने मतलब है कि यहां आम आदनी पाटी का उतला नहीं है कॉंग्रेस और बीजेपी में लडा आए किसकी ओग वो तो देखो गुजरात में कभी भी कि तीसरा पक्स कभी भी आया नहीं है दो पार्टी चल रही है बाजब और कॉंग्रेस देखेंगे आगे क्या होता है यह जो कह रहे हैं तो यह पूरी पाटीदारों का ही लाका है करो है कि अ कि तो पाथीदारों के मुद्दे इस बार क्या है अब टेक्वा चूची सबीके पानी आता है ये फमें जो पानी आता है ये ने का पानी कारें मियोड समीह करें यहां तो 27 साल से बीजेपी की सरकार है सरकार है इधर काम करते हैं यहां काम होता नहीं ना